दोस्तों एरपोर्ट अप्रोच रोट के रास्ते में पढ़ने वाले बिजली पोल हटाए गए डिसी ने किया निरिक्चन दिये सक्त निर्देश तो दिवगर एरपोर्ट के अप्रोच रोट सहीत अन सवी सेश कार्यों को गती देने और समय सिमाव के अंदर करने को लेकर जिरा परसासन का फिर रेश में है डिसी मंजुनस भजंतरी ने स्वैम पूर्य कार्य की कड़ी मौनेटरिंग कर रहे हैं इसी करम में बुदुबार को डिसी असानक एरपोर्ट इस्तीद अप्रोच रोट के कार्य को दिखने के लिए पहुच गए कार्यों का जाजा लिया उन्होंने ऑन दे स्पोर्ट मौजूद कार्य पालक अवियंता को सक्त नितिज दिया है कि राउंड दे कॉलम काम करके अप्रोच रोट का काम पैस में सिमा के अंदर करे डीसी ने कारेपालक अभियंता से कहा कि अप्रोच रोट की जद में आने वाले सभी बिजली के खंगों को जल्द से जल्द हाटा दें साथी सड़क के बीच इनवर्ट निर्मान कार को जितनी जल्दी हो सके पूरा करे इसमें कुताही कताई बर्दास नहीं होगी की निर्ग्चन के दौरान समन्दित विभाक के कारेपालक अभियंता एरपोर्ट अथर्टी के अधिकारी साथ मौजूद थे दोस्तों 15 जुन तक दिवगर एयरपोर्ट के रनवे का ट्राल उलान करने का निर्देश दिया दोस्तों देवगर एरपोर्ट के उद्गाटन की तैयारी एरपोर्ट अथोर्टी अप इंडिया ने शुरू कर दी है AAI ने देवगर एरपोर्ट में टरनवे का फाइनल ट्रायल करने के लिए इंडिको वो स्पाइज जेट के रीजिनल डिरेक्टर को प्रस्ताव भीज दिया है 15 जून तक दोनों एरलाइंस कंपनियों को देवगर एरपोर्ट के रनवे का ट्रायल उडान भरने का प्रस्ताव दिया है ट्रायल पूरी तरह सफल हो जाने के बाद देवगर एरपोर्ट से उडांग शुरू करने का रास्ता बिल्कुल साफ हो जाएगा पिछले दिनों एरपोर्ट अथार्टी अप इंडिया के चेर्मेंट संजीब कुमार ने देवगर एरपोर्ट का निक्षन कर पूरी तरह संतुष जताने के बाद फाइनल ट्रायल के लिए इंडिगो वोई स्पाइज जेट को फ्रस्ताव भेजने का निर्देश इंजियरिंग डिपार्टमेंट के रीजिनल डिरेक्टर को दिया था जिसके बाद इमेल के जरीए दोनों एरलाइन्स कमपनियों को सुचित किया गया है कि कुलकता से दोनों फलाइट्स ट्रेयल के लिए देवगर एरपोर्ट आएगी चेयर्मेन के निर्देश पर एरपोर्ट परिसर समेथ पार्किंग एरिया वो रनवे के आसपास लाइट की संख्या भी बढ़ाती गई है साथे टर्मिनल के बिजनेस लाउंज वो भी आइफी लाउंज में सिटिंग अरेंजमेंट को बेहतर कर दिया गया है उदगाटन से पहले टर्मिनल के डिस्प्ले बोर्ट समेथ सभी डिजिटल मशीनों का अपडेट किया जा रहा है दोस्तो दिवगर एरपोर्ट को पुरी तरिके से चालू करने के लिए या अंतिम तैयल होगी जो 15 तारिक को होने बाली है इसके बाद कभी बी उदगाटन कर दिया जाएगा हो सकता है कि या ट्रैल के बाद ही वह अतिती बताई जाएगी जिस दिन दिवगर एरपोर्ट का उदगाटन होने बाला है दोस्तो अब देखना हिया है कि ट्राइल के लिए इस पाइस जेट और इंडगो की बिमान कोलकाता से कब रवाना होती है और कभी इस एयरपोर्ट का ट्राइल लेती है इसके बाद ही कोई डेट मिलेगी जिस दिन देख़र एयरपोर्ट का उद्गाटन पर्धार मंतरी नरन मोधी के द्वारा किया जाएगा दोस्तों जितनी बेसबरी से दिवगर एयरपोर्ट के स्टार्ट होने का वेट कर रहे है दिवगर वासी जितने बेसबरी से दिवगर एयरपोर्ट के उत्गाटन किती थी का इंतिजार कर रहे है उतने ही बेसबरी से सायद परधार मंतरी नरन मोदी भी दिवगर आने के हैं दोस्तों अब दिखना यह है कि आकिर कब डिवगर एयरपोर्ट का उद्गाटन होता है और फर्स्ट फ्लाइट यहां से कब उड़ान भरती है और किस सिटी के लिए उड़ान भरती है तो दोस्तों यह न्यूज आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे ही न्यूज के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक और सियर करें